हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आप सभी का हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको हनुमान जी के तीन ऐसे उपायों के बारे में बताऊंगा जिससे हनुमान जी तुरंत प्रसन्न हो जाएंगे और आपके सारे दुख हर लेंगे। इसके अलावा आपकी सभी इच्छाएं पूरी होगी, कर्ज से छुटकारा मिलेगा, घर में धन का आगमन होगा, खूब सारा पैसा आएगा और आप मालामाल हो जाएंगे और ज़िंदगी में किसी भी प्रकार का दुख नहीं होगा। तो आइए जानते हैं वे उपाय कौन से हैं। लेकिन दोस्तों, उन उपायों के बारे में जानने से पहले मेरी आपसे छोटी सी विनती है कि आप इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों, मैं आपको पहले ही बता दूं, ये उपाय जो मैं आपको बताने वाला हूं इन्हें सच्चे दिल से करने पर ही आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आप भी हनुमान जी के भक्त होंगे तो आपको भी श्री रामचरितमानस की थोड़ी सी जानकारी तो अवश्य होगी। और इसमें एक बेहद ही मशहूर चौपाई है, मंगल भवन अमंगलहारी, यानी कि सभी का मंगल ही मंगल हो। इस चौपाई को आप अक्सर ही कई बार सुनते भी होंगे। इसके बारे में रामायण में भी बताया गया है कि स्वयं श्री राम जी को भी संकटों से बचाने वाले श्री हनुमान जी मनुष्य के कठिन से कठिन संकटों को पल भर में दूर कर देते हैं। आज हम आपको तीन उपाय बताएंगे जिसे मंगलवार के दिन आपको करना है और तीन मंगलवार लगातार करना है। ऐसा करने से हनुमान जी प्रसन्न हो जाएंगे और आपके सभी दुखों को दूर कर देंगे। तो आइए जानते हैं उपायों के बारे में। पहला उपाय, इस उपाय के लिए आपको मंगलवार के दिन किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाना है और अपने साथ में एक नींबू और चार लौंग को ले जाना है। फिर इसे हनुमान जी के सामने बैठकर नींबू के ऊपर चारों लौंगों को चढ़ा देना है। अब हनुमान जी के इस बीज मंत्र का जाप करना है, जैसा कि आप स्क्रीन पर लिखा हुआ देख सकते हैं। ओम हेम भ्रीम हनुमते श्री राम दूताय नमः। आपको इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। इस मंत्र को जाप करने से हनुमान जी आपकी सभी मनोकामना पूरी करेंगे। इस मंत्र का जाप करने के बाद आप नींबू को अपने साथ रख लें। इस उपाय को करने के कुछ दिन बाद ही आपको फर्क दिखाई अपने आप देने लगेगा। आपकी कठिन से कठिन समस्या दूर हो जाएगी। दूसरा उपाय, इस उपाय के लिए आपको किसी पुराने हनुमान जी के मंदिर में एक गिल्ला नारियल लेकर जाना होगा और वहां हनुमान जी के सामने खड़े होकर नारियल को अपने सिर से लेकर पैर तक सात बार उतारना होगा और ऐसा करने के तुरंत बाद उसे वहीं पर जोर से पटक कर फोड़ देना है। फिर ये उपाय करने के बाद वहीं मंदिर में बैठकर ही सात बार श्री हनुमान चालीसा का पाठ करना है। ऐसा करने से आपकी सभी बाधाएं दूर हो जाएगी। बस आपको यह ध्यान रखना है कि इस उपाय को करते समय आपको कोई टोके नहीं।
यानी कि आप क्या कर रहे हो, इस प्रकार से आपसे कोई बातें ना करे। और तीसरा उपाय है, तीसरे उपाय को करने के बाद आपकी सभी परेशानियां दूर हो जाएगी। इसके लिए आपको मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल लेकर जाना है और सिंदूर से इस पर स्वास्तिक बनाना है और फिर हनुमान जी को भेंट कर देना है। फिर हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करना है। ऐसा करने से आपको बहुत ही जल्दी फल की प्राप्ति होगी। आप इन तीनों उपायों में से कोई सा भी उपाय कर सकते हैं। ये तीनों उपाय ही बहुत ही कारगर उपाय हैं। आशा करते हैं आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना है और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक आदि पर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है ताकि उन्हें भी इस जानकारी का पता चल सके और वो भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor को सब्सक्राइब ज़रूर करना है।